Hello, greetings to all of you. Welcome to Unacademy. सभी का बहुत बहुत स्वागत है। दोपहर के 12 बज चुके हैं और हम लोग एक बार फिर से लाइव आ चुके हैं एक बहुत ही इंपॉर्टेंट और धमाकेदार सेशन के साथ। भाई साहब, जितने लोग चैनल पे नए हैं फटाफट चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को जरूर दबा दें ताकि आने वाली सभी क्लासेस का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। इस वीडियो को सब लोग लाइक कर दें और शेयर कर दें ताकि और भी लोग हमारे साथ इस मुहिम में जुड़ सके। जय हिंद ऑफिसर्स, आ जाइए। आप सभी का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल, आपके अपने परिवार Let's Crack Defence Exam के एक बहुत ही इंपॉर्टेंट सीरीज जिसका नाम है summary of the modern Indian history by Rajiv Ahir, जो कि स्पेक्ट्रम पब्लिकेशन की एक बहुत ही फेमस किताब आती है, जिसमें से modern history के मतलब modern history अगर कोई भी क्वेश्चन एग्जाम में आता है तो इसी किताब से आता है। और कल जैसा कि मैंने आपको बताया था कि इस किताब में जो आपके काम के हैं वो टोटल 17 चैप्टर्स हैं। तो टोटल 17 चैप्टर्स हैं जो आपके काम के हैं, बाकी चैप्टर्स आपके काम के नहीं हैं। तो उन 17 चैप्टर्स में आज दूसरा चैप्टर है रिलीजियस एंड सोशल रिफॉर्म्स। बेटा ये एक बहुत ही बहुत ही बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है, कल्चरल एंड सोशल रिफॉर्म्स। बेटा आपको मालूम है कि नाइनटीन्थ सेंचुरी में, एटीन्थ, नाइनटीन्थ और ट्वेंटियथ सेंचुरी में भारत में बहुत सारी जो हैं सोशल प्रॉब्लम्स चल रही थी। तो उन सोशल प्रॉब्लम्स को टैकल करने के लिए सोशल रिफॉर्म्स मूवमेंट्स हमारे देश में आए। बहुत सारे रिलीजियस प्यूरिफिकेशन जो मेजर्स थे वो हमारे देश में लिए गए। बहुत बड़े-बड़े सोशल रिफॉर्मर्स हैं जैसे राजा राम मोहन रॉय हैं, ईश्वर चंद विद्यासागर हैं, स्वामी दयानंद सरस्वती हैं। तो ऐसे बहुत सारे लोग इसमें शामिल हैं। तो इस तरह के क्वेश्चन आपने देखे होंगे कि आपके एग्जाम में बहुत ज्यादा पूछे जाते हैं कि इसकी शुरुआत किसने की थी, उसकी शुरुआत किसने की थी। तो आज इस टॉपिक को आप बड़ा ध्यान से देखिएगा और इसकी पीडीएफ जब रात में शेयर की जाए समरी की तो उसको भी बहुत ध्यान से पढ़िएगा, तब आपको पूरा फायदा समझ में आएगा कि इस टॉपिक का क्या है। क्योंकि इस टॉपिक को अगर आप देखेंगे तो इस टॉपिक से guarantee social and culture reform से आपके एग्जाम में क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। तो इसको काफी अच्छे से करिएगा, ठीक है। तो मैं अपने बारे में आप लोगों को बता देता हूं। मेरा नाम quasif ansari है। टीचिंग एक्सपीरियंस फिलहाल जो है वो 10 साल से ज्यादा हो चुका है।
मैं one of the top educators हूं अनअकैडमी प्लस पर। दो लाख से ज्यादा बच्चे मैंने पढ़ाए हैं, खुद भी बहुत सारे एग्जाम्स निकाले हुए हैं। आप मुझे अनअकैडमी पे फॉलो कर सकते हैं। GS का कोई भी सब्जेक्ट पढ़ना हो, polity, history, geography, economy, current affair, miscellaneous, सब कुछ मैं पढ़ाता हूं। ठीक है बेटा, ये हमारा टेलीग्राम चैनल है जिसका नाम है क्यू एंड ए अकेडमी। ठीक है, तो ये हमारा जो है टेलीग्राम चैनल है क्यू एंड ए अकेडमी, इससे जुड़ जाइए ताकि अपडेट्स, नोटिफिकेशन और पीडीएफ आपको मिलते रहें। एग्जाम से रिलेटेड सारी जानकारी आपको इसी चैनल पे मिलेगी। कहते हैं ना बेटा कि एग्जाम की तैयारी करने के लिए पढ़ना जितना ज्यादा जरूरी है उतना पढ़ाई के माहौल में रहना भी जरूरी है। और ये वो चैनल है टेलीग्राम का जो आपको पढ़ाई के माहौल के साथ जोड़े रखेगा। So let's crack CDS, AFCAT, CAPF with India's largest learning platform Unacademy. यहां पर daily live classes, structured session plan, unlimited practice, unlimited access और इंडिया के टॉप एजुकेटर्स मिलते हैं। इसके लिए आपको अनअकैडमी की लर्निंग ऐप डाउनलोड करनी है। जो बच्चे 2022 की तैयारी कर रहे हैं बेटा देख लो, तो 2022 की अगर तुम तैयारी कर रहे हो तो तुम्हारे लिए हमारा नया फाउंडेशन कोर्स शुरू होगा 22 दिसंबर से। तो 22 दिसंबर से नया फाउंडेशन कोर्स शुरू हो रहा है। 24 नवंबर वाला ऑलरेडी शुरू हो चुका है, अब अगला कोर्स जो है वो 22 दिसंबर से आएगा, जो कि एक बहुत ही शानदार फाउंडेशन कोर्स है जिसमें हम आपको बेस से पढ़ाएंगे। हालांकि आप चाहें तो सब्सक्रिप्शन अभी से ले सकते हैं, क्योंकि 24 नवंबर का बैच बहुत शानदार तरीके से आप लोगों ने एडमिशन लिया और बहुत ही इस समय जो है फुल बैच है। इसमें GS मैं पढ़ा रहा हूं, अंग्रेजी डॉक्टर अमित सिसोदिया और मैथ्स सुजीत सर। मेरी क्लास सुबह, मेरी क्लास दोपहर साढ़े तीन बजे, अमित सर की सुबह ग्यारह बजे और सुजीत सर की शाम को छह बजे होती है। अगर आप अप्रैल का सब, अप्रैल का एम कर रहे हैं तो छह महीने का सब्सक्रिप्शन ले लीजिए, सितंबर का कर रहे हैं बारह महीने और 2023 का कर रहे हैं तो 24 महीने। मेरा कोड याद रखिएगा क्यू ए लाइव। इससे क्या है कि आपको 10% का इंस्टेंट डिस्काउंट मिलेगा। <clears throat> वैसे मैं बता दूं कि बेस्ट सब्सक्रिप्शन 12 महीने का है। इसमें दो बार CDS, दो बार AFCAT, एक बार CAPF की पूरी तैयारी तुम कर सकते हो बच्चों, और वो भी बहुत बढ़िया तरीके से। और ये सब्सक्रिप्शन अगर इसे ब्रेक डाउन करें तो आप देखेंगे कि मात्र चौबीस रुपए प्रतिदिन आपको दिखता है। ये चौबीस रुपए आप कहाँ दिन भर में खर्चा करते हैं, अगर मैं आपका हिसाब मांगू तो आप मुझे हिसाब नहीं दे पाएंगे, लेकिन इस प्रोडक्टिव जगह पर अगर आप खर्चा करते हैं तो चौबीस रुपए पर डे में आपको पूरा एक ऑफिसर बनने का मौका मिल रहा है भारत सरकार में, क्लास वन गजेटेड ऑफिसर। और कहते हैं ना बेटा, सेना से बड़ी सम्मानजनक जॉब भारत में कोई भी नहीं है। तो इस सब्सक्रिप्शन को लें और अपने सपने को साकार करें भारतीय सेना में ऑफिसर बनने के। चलिए भाई, सब लोग आ चुके हैं।
तो मुझे हरी झंडी सब लोग दिखा दीजिए। इस सेशन को अपने दोस्तों के साथ लाइक कर, इस सेशन को अपने दोस्तों के साथ जो है शेयर कर दीजिए, व्हाट्सएप पर, इंस्टाग्राम पर, टेलीग्राम पर, फेसबुक पर, जहां कहीं भी हो। और जो है फटाफट जो है इस सेशन को आप लोग नीचे जो लाइक बटन बना हुआ है उसको दबा दीजिए। शुरू करते हैं, चलिए बहुत बढ़िया, ठीक है, हाँ जी। चलिए बेटा, तो आज का सेशन ये है कि आपको मालूम है टोटल सत्रह चैप्टर्स हमें पढ़ने हैं, जिसमें कल हमने ये पहला चैप्टर पढ़ लिया था। आज रिलीजियस और सोशल रिफॉर्म मूवमेंट्स हमें पढ़ना है। तो आज हमारा दूसरा टॉपिक है सोशल एंड रिलीजियस मूवमेंट। अब देखो बेटा, होता क्या है कि एटीन सेंचुरी और नाइनटीन सेंचुरी और ट्वेंटी सेंचुरी को देखा जाए तो इसमें क्या है कि भारत बहुत सारी सोशल प्रॉब्लम से जूझ रहा था। जैसे कि बहुत बड़ी समस्याएं थी हमारे देश में, जैसे हमारे देश में सती प्रैक्टिस चलती थी, मतलब हमारे देश में अगर पति की मौत हो जाए तो पत्नी को जो है पति के साथ जिंदा जला दिया जाता था। हमारे देश में जो है बेटा चाइल्ड मैरिजेस होती थी, मतलब छोटे बच्चों का विवाह होता था। हमारे देश में जो है बेटा विडोज की बहुत बुरी हालात थी, मतलब विधवाओं की जो है कोई इज्जत नहीं थी समाज में, उन्हें सोशल गैदरिंग्स का हिस्सा नहीं बनाया जाता था। हमारे देश में जो है बेटा कास्ट प्रॉब्लम बहुत थी, अनटचेबिलिटी बहुत थी और रिलीजियस प्रॉब्लम्स बहुत थी, पॉलीगैमी बहुत पॉपुलर हो गई थी। तो इन सब चीजों को टैकल करने के लिए हमारे देश में बहुत सारे मूवमेंट शुरू हुए, याद रखिएगा, ठीक है। तो इन मूवमेंट्स को शुरू करने वाले बहुत इंपॉर्टेंट लोग थे और इस टॉपिक को अगर आप ध्यान से देखेंगे तो इस टॉपिक से एग्जाम में बहुत क्वेश्चन आते हैं। The dawn of the 19th century witnessed the birth of a new vision, a modern vision amongst the some enlightened sections of the Indian society. The presence of colonial government on Indian soil played a complex yet decisive role in the crucial phase of modern history. ठीक है, तो अगर बिगनिंग देखा जाए तो बिगनिंग के ऊपर अगर आप देखेंगे तो मैंने आपको सारी समस्याएं बता दी, याद रखिएगा, ठीक है। तो बिगनिंग की सारी समस्याएं यही थी जो सोशल प्रॉब्लम्स हमारे देश में थी, और सबसे पहला कदम उठाया बेटा राजा राम मोहन रॉय जैसे व्यक्ति ने। इसीलिए आप देखेंगे कि राजा राम मोहन रॉय साहब हैं, उन्हें प्रॉफिट ऑफ Modern India या आधुनिक भारत का पैगंबर भी कहा जाता है, क्योंकि कहते हैं कि सबसे पहला स्टेप जो है बेटा वो राजा राम मोहन रॉय ने ही उठाया था, याद रखिएगा, ठीक है। तो आगे देखते हैं, यहां पर अगर समझते हैं तो सोशल रिफॉर्म्स को अगर आप देखेंगे तो सोशल रिफॉर्म्स, सामाजिक सुधार, तो सामाजिक सुधारों में आप देखेंगे तो बहुत सारे लोगों का नाम आपको मिलेगा, जैसे कि ज्योतिबा फूले हो गए, गोपाल हरि देशमुख हो गए, के टी तेलंग हो गए, बी एम मलबारी हो गए, डी के कर्वे हो गए, श्री नारायण गुरु हो गए, ईवी रामस्वामी नाइकर हो गए, बी आर अंबेडकर हो गए। ये सब वो लोग थे जिन्होंने बेटा जो है बेड़ा उठाया था समाज को सुधारने का। जैसे कि बेटा आप देख सकते हैं ज्योतिबा फूले हैं, गोपाल हरि देशमुख हैं, के टी तेलंग हैं, बी एम एल मलबारी हैं, डी के कर्वे हैं, नारायण गुरु हैं, ईवी रामस्वामी नाइकर हैं, जिन्होंने दक्षिण भारत में बहुत सारे रिफॉर्म मूवमेंट्स को लेकर के आए, याद रखिएगा, ठीक है। तो सबसे पहली जो समस्या थी, जो सबसे पहली समस्या थी वो ये थी बेटा कि समाज में महिलाओं की हालात बहुत खराब थी। तो सबसे पहली जो लड़ाई थी वो थी fight for the betterment of position of women, याद रखिएगा। तो सबसे पहली लड़ाई आप देखेंगे कि fight for the betterment of the position of women. तो बहुत सारे ऐसे सोशल रिफॉर्मर्स थे जिनको लगता था कि जो सबसे बड़ा मैटर भारत में नाइनटीन सेंचुरी में चल रहा है वो है महिलाओं की हालत। तो महिलाओं की हालत बहुत खराब थी, तो सबसे पहली लड़ाई जो है वो महिलाओं की हालात को सुधारने के लिए की गई। The reformers had to work against the great odds. Women were generally accorded as low status and were considered to be inferior uh, to men with no identity of their own. तो देख सकते हैं सबसे बड़ी समस्या क्या थी कि महिलाओं को पुरुष से इंफीरियर माना जाता था और महिलाओं की अपनी खुद की आइडेंटिटी कोई नहीं होती थी। मतलब जब एक महिला निकलती थी तो लोग कहते थे ये उसकी लड़की है या ये उसकी बीवी है या उसकी बहन है। मतलब जब हम निकलते हैं तो लोग कहते हैं ये quasif ansari है। तो मतलब हमारी खुद की एक आइडेंटिटी होती है, लेकिन जब महिलाएं निकलती हैं तो उनकी खुद की कोई आइडेंटिटी नहीं है, उनको किसी की पत्नी, किसी की बहन, किसी की बेटी के नाम से ही पुकारा जाता है। तो ये एक बहुत बड़ी समस्या है कि महिलाओं की जो है वो अपने आप में कोई सेल्फ, कहते हैं ना, सेल्फ वैल्यू नहीं थी, कोई इंट्रिंसिक वैल्यू नहीं थी, उनकी खुद की कोई आइडेंटिटी नहीं थी। तो सबसे बड़ी लड़ाई जो थी वो आइडेंटिटी को लेकर के थी। तो महिलाओं की लड़ाई जो है वो आइडेंटिटी को लेकर के थी। Their desires to give expression to the talents and energy were further suppressed by practices such as पर्दा। अब देखिए महिलाओं की समस्या क्या थी, जैसे इस्लाम में आप देखेंगे पर्दा सिस्टम था, उसके अलावा दूसरे धर्मों में early marriages, ban on widow remarriage, सती, ये सब समस्याएं महिलाएं झेल रही थी। तो महिलाओं को जो है पर्दा हो गया, अर्ली मैरिजेस हो गए, विडो रीमैरिज का बैन हो गया, सती प्रैक्टिस हो गई, इन सब समस्याओं से महिलाएं जूझ रही थी। Both Hindu and Muslim women were economically and socially dependent, while education was generally denied to them. तो आप देख सकते हैं कि both Hindu and Muslim women, तो चाहे हिंदू महिलाएं हों चाहे मुस्लिम महिलाएं हैं, इन सब के साथ समस्या एक ही थी, याद रखिएगा कि were economically and socially dependent while education was generally denied. The Hindu women had no right to inherit property or to terminate an undesirable marriage. ठीक है, तो महिला जो हिंदू होती थी उसे बेटा जो है इनहेरिटेंस प्रॉपर्टी नहीं दी जाती थी। मतलब जो हिंदू महिला थी वो अपने बाप की संपत्ति में उसका कोई हकदार नहीं थी वो। और the Muslim women could inherit but only half as much as men could, while in matters of divorce there was no equality between men and women. जबकि मुस्लिम महिलाओं में थोड़ा सा ये था कि जो मुस्लिम महिलाएं थी उनको पिता की कुछ संपत्ति जरूर मिलती थी, लेकिन डाइवोर्स के मामले में उनका भी कोई अधिकार नहीं था, याद रखिएगा।
तो सबसे बड़ी समस्या ये थी बच्चों कि महिलाओं की कंडीशन भारत में नाइनटीन सेंचुरी में बहुत ज्यादा खराब थी। तो इसके अलावा अब क्या हुआ कि बहुत सारे जो हैं बेटा, बहुत सारे कानून पास किए गए भारत में महिलाओं के लिए, याद रखिएगा। जैसे सबसे पहले बैनिंग सती, तो सती प्रैक्टिस को ला-, सती प्रैक्टिस को बैन किया गया, आपको मालूम है। Bengal regulations declaring infanticide illegal, तो बंगाल रेगुलेशंस लाए गए, ये देखिएगा 1795 और 1804 में यहां पर इन्फेंटिसाइड को इलीगल घोषित कर दिया गया। बहुत सारे लोग क्या होते थे कि जब बेटी पैदा होती थी, पैदा होने के बाद बेटी को जो है बेटा उसे जल समाधि दे देते थे या उसकी जान ले लेते थे, तो उस कंडीशन में बेटा इन्फेंटिसाइड को बैन किया गया। आ, Hindu marriage widow remarriage act pass किया गया। Age of consent act pass किया गया, मतलब कि भैया एक लड़की 18 साल की होगी तभी शादी हो सकती है और 21 साल का लड़का होगा तभी शादी होगी। उसके अलावा शारदा एक्ट आया, स्पेशल मैरिज एक्ट आया, हिंदू मैरिज एक्ट आया, हिंदू सक्सेशन एक्ट आया, Hindu adoption and maintenance act आया, उसके बाद इक्वल रेन्यूमरेशन एक्ट आया, child marriage restraint amendment act आया, सप्रेशन ऑफ इमॉर्टल ट्रैफिक आया, डाउरी प्रोहिबिशन एक्ट आया। तो आप देख सकते हैं कि हमारे देश में आजादी से पहले भी और आजादी के बाद भी महिलाओं की कंडीशन को सॉल्व करने के लिए देश में बहुत सारे कानून बनाए गए ताकि महिलाओं की स्थिति को बेहतर किया जा सके। लेकिन कहते हैं ना बेटा कि कानून बनाने से सिर्फ जो है आप किसी भी कंडीशन को बेहतर नहीं कर सकते जब तक उसमें समाज का पार्टिसिपेशन ना हो। तो जब तक समाज उसमें खुद बढ़ चढ़ के हिस्सा नहीं लेगा, जब तक चीजों को आप बेहतर नहीं कर सकते, चाहे आप लाख कितनी कोशिश क्यों ना कर लें। तो समाज का जो पार्टिसिपेशन है वो बहुत जरूरी है। सरकार कानून बना दे उससे कोई फायदा नहीं है अगर समाज उस कानून को स्वीकार ना करे, याद रखिएगा, ठीक है। A number of administrative measures adopted by government to improve the condition of women. आपको मालूम है एबॉलिशन ऑफ सती प्रैक्टिस हमारे देश में अठारह सौ उनतीस में, अठारह सौ उनतीस में जब विलियम बेनेटिक हुआ करते थे, उन्होंने सती प्रैक्टिस को बैन कर दिया और उन्होंने साफ शब्दों में कहा कि अगर कोई भी औरत के साथ सती प्रैक्टिस होगी तो उस कंडीशन में जो है, जो सती करने वाले लोग हैं उनके खिलाफ कार्रवाई होगी और उन्हें कानूनन तौर पर सजा भी दी जाएगी, याद रखिएगा, ठीक है। हाँ जी, फीमेल इन्फेंटिसाइड, जो बेटा छोटी बच्चियां पैदा होती थी उनको मार दिया जाता था, ये बहुत बड़ा कांड हुआ करता था। The practice of murdering female infants immediately after birth was common among upper caste Bengalis and Rajputs who considered female to be economic burden. तो देख सकते हैं आप बेटा, the practice of murdering female infants immediately after birth was common, uh, common among the upper class Bengali and Rajputs.
सो ये बंगाली कास्ट में और राजपूतों में देखा जाता था कि वहां पर नाइनटीन सेंचुरी में जब बेटियां पैदा होती थी तो उनको जान से मार देते थे, क्योंकि उनको लगता था कि जो भैया महिलाएं हैं वो इकोनॉमिक बर्डन है, याद रखिएगा। The Bengal Regulation of 1785 and 1804 declare infanticide illegal, याद रखिएगा। तो एक कानून बनाया गया बंगाल रेगुलेशन 1795 और 1804 ने, और इन्होंने जो है इन्फेंटिसाइड को मर्डर के बराबर घोषित कर दिया, याद रखिएगा। तो 1795 और 1804 में बंगाल रेगुलेशन नाम का कानून लाया गया, जिसके तहत फीमेल इन्फेंटिसाइड को रोका गया, याद रखिएगा। विडो रीमैरिज आपको मालूम है बहुत बड़ा समस्या थी, याद रखिएगा। सो विडो रीमैरिज असल में क्या होता था कि अब महिलाओं की सती तो नहीं हो रही थी, लेकिन सती ना होने के बावजूद जो महिलाएं थी भैया वो अब जीवन बिल्कुल जिंदा लाश की तरह जीती थी, उनको समाज में कोई इज्जत नहीं मिलती थी, उन्हें कोई घर पे नहीं बुलाता था, मतलब वो एक जिंदा लाश की तरह अपना जीवन बेचारी जी रही थी। तभी एक व्यक्ति हुआ करते थे ईश्वरचंद विद्यासागर, उनका एक पुत्र हुआ करता था नारायण। उन्होंने अपने पुत्र नारायण का विवाह एक विधवा से करा दिया। इसको देख करके 1856 में लॉर्ड डलहौजी ने विडो रीमैरिज एक्ट को पास कर दिया, जो कि एक अच्छी चीज थी, याद रखिएगा, ठीक है। तो ये सब भी आप देख सकते हैं, ठीक है, हाँ जी। चाइल्ड मैरिजेस, चाइल्ड मैरिजेस को रोका गया। द नेटिव मैरिज एक्ट और civil marriage act signifies the coming of legislative action in prohibiting child marriage in 1872, याद रखिएगा। तो 1872 में अंग्रेजों ने चाइल्ड मैरिज को बैन किया। It has limited impact as the act was not applicable to Hindus, Muslim and other recognised fact. The relentless efforts of Parsi reformer B.M. Malabari were rewarded by the enactment of the Age of Consent Act, which forbade the marriage of girls below the age of 12. तो बेटा अब इसको, इसके लिए क्या हुआ, एक व्यक्ति हुआ करते थे बीएम मलबारी, जो कि एक पारसी व्यक्ति थे, इन्होंने बहुत सारा एफर्ट किया। इसको देखते हुए एक कानून पास किया गया एज ऑफ कंसेंट एक्ट 1891, जिसके तहत जो बच्चियां 12 साल से कम उम्र की हैं उनकी शादी नहीं हो सकती थी। तो एज ऑफ कंसेंट एक्ट, ऐसे क्वेश्चन आपने एग्जाम में देखे होंगे, बहुत पूछे जाते हैं। तो age of consent act pass किया गया, याद रखिएगा, 1891 में, जिसके तहत 12 साल से कम उम्र की बच्चियों की शादियों पर रोक लगाया गया। उसके बाद शारदा एक्ट पास किया गया, जिसने बेटा मैरिज एज जो है 18 for boys and 14 for girls कर दिया गया। In Free India, the Child Marriage Restraints Act 1978 raised the marriage of girls from 15 to 18, for boys to 18 to 19. तो फाइनली अब हमारे देश में चाइल्ड मैरिज रिस्ट्रेंट एक्ट है 1978 का, जिसके तहत महिलाओं की शादी 18 साल से कम और पुरुषों की शादी 21 साल से कम उम्र पर नहीं हो सकती है। तो आप देख सकते हैं कि चाइल्ड मैरिज एक बहुत बड़ी समस्या थी हमारे देश में। इसके लिए सबसे पहले ये जो नेटिव मैरिज एक्ट लाया गया था 1872 में, इससे कोई खास फायदा नहीं हुआ है। फिर एक व्यक्ति थे जिनका नाम था बीएम मलबारी, उनके एफर्ट्स को देखते हुए एज ऑफ कंसेंट एक्ट आया, जिसमें लड़कियों की शादी 12 साल से कम उम्र पर करना प्रोहिबिटेड था। फिर शारदा एक्ट आया 1930 में, जिसमें महिलाओं की एज 14 और पुरुषों की एज 18 कर दी गई। और फिर फाइनली जो है चाइल्ड मैरिज रिस्ट्रेंट एक्ट आया हमारे देश में 1978 में, जिसमें लड़कियों की उम्र 18 और लड़कों की उम्र 21 साल कर दी गई, ठीक है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा, ठीक है बच्चा। हाँ जी। Education for women, the Christian missionaries were first up set up the Calcutta Female Juvenile Society. अब महिलाओं की शिक्षा के लिए याद रखिएगा क्रिश्चियंस, क्रिश्चियन मिशनरीज हमेशा से, आज भी आपको मालूम है कि भारत में क्रिश्चियन स्कूल सबसे अच्छे माने जाते हैं, क्रिश्चियन मिशनरी स्कूल जो होते हैं। तो क्रिश्चियंस ने बीड़ा सबसे पहले उठाया और Christian missionaries were set up to set were the first to set up the Calcutta Female Juvenile Society उन्नीस सौ अठारह सौ उन्नीस। तो 1819 में कलकत्ता फीमेल जुवेनाइल सोसाइटी बनाई गई। Bethune School founded by J D Bethune, President of the Council of Education Calcutta in 1849, was the first fruit of the powerful movement of the women's education that arose in the 1840s and 50s. Pandit Ishwar Chand Vidyasagar associated with no less than 35 girls school in Bengal and considered one of pioneer of women's education. ठीक है, तो ईश्वर चंद विद्यासागर जी ने, ठीक है, तो 35 बच्चियों के साथ एक स्कूल शुरू किया बंगाल में और इन्हें पायनियर कहा जाता है। चार्ल्स वुड डिस्पैच आपको मालूम है, जो अंग्रेजों ने बुलाया था लॉर्ड डलहौजी के समय में, उसने महिलाओं की शिक्षा के लिए बहुत काम किया। 1914 में women's medical service did a lot of work training nurses and midwives. The Indian Women University started by Professor Karve 1916 was one of the outstanding institution imparting education to women. तो आपको मालूम है कि भारत में Indian women's university professor Karve ने 1916 में पुणे में शुरू की थी। In the same year Lady Hardinge Medical College was opened in Delhi. तो महिलाओं की शिक्षा के लिए भी हमारे देश में बहुत सारे काम किए गए। तो सबसे बड़ी समस्या जो थी, अगर आप देखेंगे तो पढ़ के आपको एक चीज समझ में आ रही है कि नाइनटीन सेंचुरी और ट्वेंटी सेंचुरी की शुरुआत में भारत में जो सबसे बड़ी समस्याएं थी वो ये थी कि हमारे देश में महिलाओं की हालत बहुत खराब थी और महिलाओं की हालत को सही करने की बहुत ज्यादा जरूरत थी देश में, ठीक है। तो महिलाओं की हालात को देश में सही करना एक बहुत बड़ा मैटर था और इसके लिए हमारे देश में ऐसा किया गया, याद रखिएगा, ठीक है। तो बहुत सारे मेजर्स हमारे देश में लिए गए महिलाओं की एजुकेशन को बेहतर करने के लिए देश में, ठीक है बच्चा। अब समझिएगा, अब देखो हेल्थ फैसिलिटीज वगैरह सब कुछ आ गई, याद रखिएगा, ठीक है, हाँ जी। हम्म, अब ये सब ठीक है, ये सब हो गया, ठीक है। अच्छा, अब struggle against caste based exploitation, तो पहली समस्या थी कि महिलाओं की स्थिति को सही करना। तो पहली कंडीशन थी वो ये थी कि महिलाओं की स्थिति को सही करना।
दूसरी कंडीशन जो सबसे बड़ी थी, struggle against caste based exploitation. भैया देखो, हमारे देश में बेटा कास्ट बेस्ड एक्सप्लॉइटेशन बहुत होता था, मतलब छोटी जाति और ऊंची जाति ये बहुत चलता था हमारे देश में। और हमारे देश में जो ऊंची जाति के लोग थे वो नीची जाति वाले लोगों का शोषण करते थे। उन्हें बेटा कुएं से पानी लेने की इजाजत नहीं थी, उन्हें मंदिरों में एंट्री की इजाजत नहीं हुआ करती थी, उन्हें घर में साथ बैठने की इजाजत नहीं हुआ करती थी। तो बेटा ये कास्ट बेस्ड एक्सप्लॉइटेशन हमारे देश में एक बहुत बड़ी समस्या थी। और इसी वजह से अगर आप देखेंगे तो भारत क्या था, भारत क्यों अंग्रेजों से कभी नहीं लड़ पाया, इसके पीछे सबसे बड़ा कारण ही यह था कि हमारे देश में लोग जो थे वो अलग-अलग क्लासेस में बटे थे, वो कभी एक नहीं थे। इसीलिए कहा जाता है कि गांधी जी का जो सबसे बड़ा योगदान हमारे देश में था वो ये था कि गांधी जी ने हमारे देश के जो क्लासेस थे उसे मासेस में कन्वर्ट किया था। मतलब उन्होंने कहा कि अगर लड़ना है अंग्रेजों से तो एक होकर लड़ना पड़ेगा। तो ये एक बहुत बड़ी समस्या थी, याद रखिएगा, ठीक है। हाँ जी, तो इसलिए भैया अब लोगों को सामने आना पड़ा। और जनरल अब सोशल रिफॉर्म मूवमेंट्स में राजा राम मोहन रॉय और ब्रह्मो समाज। तो Raja Ram Mohan Roy founded the Brahmo Samaj in August अठारह सौ अट्ठाईस अट्ठाईस and later renamed at Raja Ram Mohan Brahmo Sabha. तो राजा राम मोहन रॉय ने पहले ब्रह्मो सभा बनाई और उसके बाद उसका नाम ब्रह्मो समाज रख दिया गया। The Samaj was committed to the national eternal unsearchable immutable being who the author preserver of the universe. अब भाई राजा राम मोहन रॉय साहब ने सबसे पहले ये कहा कि भैया देखो, राजा राम मोहन रॉय की जो सबसे बड़े योगदान थे वो ये थे कि वो सती प्रथा की तो लड़ाई लड़ते थे, प्लस वो कहते थे कि we should believe in monotheism. Monotheism का मतलब होता है, वो कहते थे कि हमें एक ईश्वर की देश, we should worship only one god, मतलब मल्टीपल गॉड्स नहीं बल्कि एक ईश्वर की पूजा करनी चाहिए। दूसरी चीज के बाद राजा राम मोहन रॉय जी ने देखा कि जो सामाजिक समस्याएं बहुत ज्यादा हैं, कास्ट बेस्ड प्रॉब्लम्स हैं, तो उसको दूर करने के लिए राजा राम मोहन रॉय साहब ने ये आपका जो है ब्रह्मो समाज की शुरुआत करी, याद रखिएगा, ठीक है। The long term agenda of the Brahmo Samaj is to purify Hinduism and to preach monotheism was based on the twin pillar of reason and the Vedas and Upanishad, याद रखिएगा। तो ब्रह्मो समाज उन्होंने क्यों शुरू किया था? ताकि हिंदू धर्म का प्यूरिफिकेशन किया जा सके। क्यों उनको लगता था कि हिंदू धर्म में कास्ट सिस्टम बहुत ज्यादा है, जबकि वो कहते थे कि वेद और उपनिषद में ऐसा कुछ नहीं बताया गया था, तो हमें जो है इसको छोड़ना चाहिए और मोनोथिज्म में विश्वास रखना चाहिए। Means we should believe in the theory of one god, मतलब हमें एक भगवान में विश्वास करना चाहिए, याद रखिएगा, ठीक है। तो राजा राम मोहन रॉय जो है मोनोथिज्म में विश्वास रखते थे, ठीक है, हाँ जी। अब देखेंगे ब्रह्मो समाज ने क्या किया। It denounced polytheism and idol worship. तो इन्होंने कहा कि मल्टीपल गॉड की पूजा ना करो, एक भगवान की करो, और आइडल वर्शिप को छोड़ दो, मूर्ति पूजा मत करो। It discarded faith in divine avatars, याद रखिएगा, ठीक है, हाँ जी। It I denied that any scripture could enjoy the status of ultimate authority transcending human reason and conscience.
It took no definite stand on the doctrine of karma and transmission of soul and left it to individual Brahmos to believe either way. It criticized the caste system. In matters of social reform, the Samaj attacked many dogmas and superstitions. It condemned the prevailing Hindu prejudice against the going abroad. It worked for a respectable status of women in society, condemned society. ये सब इन्होंने किया। मतलब वही सारी चीजें थी जो कास्ट बेस्ड प्रॉब्लम्स थी, उसके खिलाफ जो है राजा राम मोहन रॉय ने लड़ाई लड़ी। उन्होंने कहा कि एक भगवान में विश्वास करो, मोनोथिज्म में लाओ। उसके अलावा कास्ट सिस्टम को उन्होंने बेटा अटैक किया। हिंदू धर्म में एक चीज होती थी कि अगर आप अब्रॉड चले गए तो आप धर्म से निष्कासित हो जाएंगे, इस सुपरस्टिशन को उन्होंने दूर किया। उन्होंने कहा कि मूर्ति पूजा को <laughs> बंद करो, सती प्रैक्टिस को बंद करो, ताकि समाज जो है उसे बेहतर किया जा सके। तो इन सब चीजों में वो ये काम कर रहे थे ब्रह्मो समाज में, याद रखिएगा। ठीक है, जल्दी बताओ यार, समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा है? और समझ में आ रहा है तो लाइक बटन दबाते रहो, कमेंट्स करके बताते रहो यार। हम्म, बताओ, ये समरी मैं आपको पढ़ा रहा हूं, जल्दी बताओ। मतलब आप लोग कुछ बोलते नहीं हो बाबा, ये बड़ी हमें लगता है कि यार बोलते नहीं बच्चे हमारे, बोलते रहा करो। हाँ जी, जय हिंद सर, आ जाइए आ जाइए बेटा। इस टॉपिक को बिल्कुल हल्के मत लीजिए, क्योंकि यहां से एग्जाम में आपके क्वेश्चंस आ जाते हैं। लेकिन मैं एक चीज देख रहा हूं, बहुत सारे लोगों को ज्यादा खास इंटरेस्ट नहीं आ रहा है मुझे लगता है इस सीरीज में। अगर इंटरेस्ट नहीं आ रहा है तो हम कुछ और शुरू कर सकते हैं। अगर आप लोग को मजा नहीं आ रहा है इस सीरीज में तो हम कुछ और भी शुरू कर सकते हैं, आप लोग बताइए। हाँ जी, क्योंकि बेटा ये सीरीज आपके लिए बहुत ज्यादा जरूरी सीरीज है और इसीलिए मैं ये एम्फेसिस दे रहा हूं डेली कि आपको इस सीरीज को थोड़ा सा स्ट्रांगली पालन करना पड़ेगा, याद रखिएगा, ठीक है, क्योंकि modern history का काफी इंपॉर्टेंट सीरीज है and it will help you out in your examination, याद रखिएगा। हाँ जी, चलिए आगे बढ़ते हैं। तो प्रार्थना समाज, अब देखो ब्रह्मो समाज हो गया, प्रार्थना समाज in 1863 Keshab Chandra Sen helped found the Prarthana Samaj in Bombay. Earlier the Brahmo idea spread in Maharashtra where the Paramhans Sabha was founded in 1849. Here the emphasis was on monotheism, on works rather than on faith. They relied on education and persuasion and not on confrontation with Hindu orthodoxy, याद रखिएगा, ठीक है। अब देखिएगा, अब होता क्या है कि प्रार्थना समाज 1863 में केशव चंद्र सेन ने शुरू करी, याद रखिएगा। तो केशव चंद्र सेन ने प्रार्थना समाज की शुरुआत करी। इन्होंने भी कहा कि हमें मोनोथिज्म का विश्वास करना है, ठीक है, हाँ जी, मतलब हमें we should believe in the theory of one god, not multiple gods, याद रखिएगा।
तो इन्होंने फोर पॉइंट सोशल एजेंडा बनाया, याद रखिएगा, ठीक है। डिसअप्रूवल ऑफ कास्ट सिस्टम, ठीक है, वुमेन्स एजुकेशन, विडो रीमैरिज और raising the age of marriage for both males and females. तो प्रार्थना समाज को अगर आप देखें तो प्रार्थना समाज की जो लड़ाई थी वो मेन चार पॉइंट्स पर थी। तो इन्होंने कहा पहली चीज कि कास्ट सिस्टम को खत्म किया जाए, महिलाओं की शिक्षा शुरू की जाए, विडोज की रीमैरिज हो और पुरुष और महिलाओं की जो शादी की एज है उसे बढ़ाया जाए। तो केशव चंद्र सेन का जो प्रार्थना समाज था वो ज्यादा स्ट्रिक्ट नहीं बातें कर रहा था, उसने चार चीजों पे बातें की सिर्फ। उन्होंने कहा कि भैया कास्ट सिस्टम खत्म हो, वुमेन्स एजुकेशन बढ़े, विडो रीमैरिज हो और एज ऑफ मैरिज बढ़े। The Prarthana Samaj has its prominent leaders like Mahadev Govind Ranade, R G Bhandarkar and N G Chandavarkar, याद रखिएगा। तो प्रार्थना समाज की शुरुआत जो है केशव चंद्र सेन ने की थी, लेकिन इसके जो प्रोमिनेंट लीडर्स हुआ करते थे वो महादेव गोविंद रानाडे, आर जी भंडारकर और एन जी चंदावाकर, चंदावारकर थे, याद रखिएगा। उसके बाद ये देखिएगा एक बहुत इंपॉर्टेंट मूवमेंट है जिसे बेटा यंग बंगाल मूवमेंट कहा जाता है। Young Bengal movement and Henry Vivian Derozio, याद रखिएगा। एक, एक, एक कॉलेज हुआ करता था कलकत्ता में जिसका नाम था हिंदू कॉलेज। कलकत्ता में एक कॉलेज हुआ करता था जिसका नाम था हिंदू कॉलेज, जिसकी शुरुआत जो है राजा राम मोहन रॉय ने की थी डेविड हेयर की मदद से 1813 में। वहां पे एक टीचर पढ़ाया करते थे हेनरी विवियन डेरोजियो, उन्होंने एक मूवमेंट शुरू किया था, इसका नाम था यंग बंगाल मूवमेंट। तो during the 1820s and early 30s there emerged a radical intellectual trend among the youth in Bengal which came to be known as Young Bengal movement. तो यंग बंगाल मूवमेंट शुरू होता है। Young Anglo Indians Henry Vivian Derozio who taught at the Hindu College was a leader and inspired the progressive trend. Drawing the inspiration from the Great French Revolution, Derozio inspired his peoples to think freely and rationally, question all authority, love liberty, equality, freedom and oppose descendant customs and traditions, याद रखिएगा। सो, जो हमारे हेनरी विवियन डेरोजियो साहब थे ये बेसिकली फ्रेंच रिवॉल्यूशन से इंस्पायर्ड थे, और जब आप फ्रेंच रिवॉल्यूशन से इंस्पायर्ड होंगे तो जाहिर सी बात है इक्वालिटी, लिबर्टी और फ्रेटर्निटी आपके दिमाग में भरी होगी, क्योंकि फ्रेंच रिवॉल्यूशन जो है वो पूरा इक्वालिटी, लिबर्टी और फ्रेटर्निटी पर ही बेस्ड था। तो हेनरी विवियन डेरोजियो कहते थे अपने बच्चों से कि आपको सत्य बोलना चाहिए और इतना सत्य बोलना चाहिए कि सत्य के लिए अगर आपको अपनी जान भी देनी पड़ जाए तो वो भी कम है, लेकिन सत्य जो है आपको हमेशा अपने जीवन में बोलना चाहिए। सो हेनरी विवियन डेरोजियो जो है बेटा वो बहुत इंपॉर्टेंट व्यक्ति थे। उसके बाद Derozians also supported women's rights and education. देखो Derozio was perhaps the first nationalist poet of modern India. Derozio removed from the Hindu College because of his radicalism. Surendranath Banerjee was described the Derozians as the pioneers of modern civilization of Bengal. The conscript fathers of race who have virtues will execute virtualization and failing will be treated with the gentleness consideration. ये देखिएगा, ठीक है।
तो हेनरी विवियन डेरोजियो को जो है लोग कहने लगे कि ये रेडिकल आदमी हैं, और 1831 में हेनरी विवियन डेरोजियो को जो है आपके जो हिंदू कॉलेज था वहां से निकाल दिया गया। लेकिन अब आप देखिए जो ग्रेट व्यक्ति हैं जैसे कि हमारे आ, सुरेंद्रनाथ बनर्जी हैं, उन्होंने कहा कि Derozians the pioneers of the modern civilization of Bengal. तो उन्होंने कहा कि जो डेरोजियंस होते हैं वो पाइनियर हैं मॉडर्न सिविलाइजेशन ऑफ बंगाल के। तो हेनरी विवियन डेरोजियो ने यह है बहुत ही फेमस मूवमेंट शुरू किया था जिसका नाम था यंग बंगाल मूवमेंट। इसके बाद आप देख सकते हैं Ishwar Chand Vidyasagar, the great scholar and reformer Vidyasagar ideas were happy blend of India and western thought. He believed in high moral values, was a deep humanist and a generous to the poor. He became the principal of the Sanskrit college. Sanskrit college के प्रिंसिपल बने। He was determined to break the priestly monopoly of the scriptural knowledge and for his opened the Sanskrit college to non-Brahmins. तो इन्होंने बेटा संस्कृत कॉलेज खोला था जो कि नॉन ब्राह्मण्स के लिए था, मतलब यहां पर ब्राह्मण्स नहीं पढ़ते थे, याद रखिएगा। He introduced Western thought in Sanskrit college to break the self-imposed isolation of Sanskrit learning. Also, as an academician, he evolved a new methodology to teach Sanskrit. Vidyasagar started a movement support widow remarriage, which resulted in legislation widow remarriage, याद रखिएगा, ठीक है। तो अगर आप देखेंगे तो ईश्वर चंद विद्यासागर विडो रीमैरिज के लिए हमेशा से लंबी लड़ाई लड़ते रहे, लेकिन इसका यह मतलब नहीं इनका एम सिर्फ विडो रीमैरिज था। इसके अलावा बेटा ये जो है चाइल्ड मैरिज और पॉलीगैमी के भी विरोध करते थे, मतलब कहते थे कि बाल विवाह नहीं होना चाहिए और पॉलीगैमी, पॉलीगैमी का मतलब है जब एक आदमी मल्टीपल शादी करे तो उसका भी खिलाफ थे ये। He did much for the cause of women's education, महिलाओं की शिक्षा, ठीक है। Secretary of the Bethune School, he was one of the pioneers of higher education for women in India, ठीक है, हाँ जी। तो बेथून स्कूल आपको मालूम है जो 1849 में खोला गया था, ये उसके बेटा सेक्रेटरी हुआ करते थे, बहुत ही फेमस था। ये महिलाओं के लिए एक बहुत फेमस स्कूल खोला गया था बेथून स्कूल, और वहां के ये सेक्रेटरी भी हुआ करते थे ईश्वरचंद विद्यासागर, ठीक है। बाल शास्त्री जाम्बेडकर, ये देखेगा Bal Shastri Jambhekar, one of the pioneers in Bombay, he attacked Brahminical orthodoxy and tried to reform popular Hinduism. ठीक है बेटा, तो ये देखिएगा बी एस जाम्बेकर, ये भी एक व्यक्ति हुआ करते थे, ये पाइनियर्स इन बॉम्बे थे। ही अटैक्ड द ब्राह्मणिकल ऑर्थोडॉक्सी, तो ब्राह्मणिकल ऑर्थोडॉक्सी के खिलाफ थे और इन्होंने हिंदुइज्म को जो है रिफॉर्म किया। ही स्टार्टेड द वीकली, इन्होंने एक पेपर निकाला, वीकली न्यूज़पेपर, जिसका नाम था Darpan. Student literary and scientific society also called the Gyan Gyan Prasarak Mandalis. He had two branches, Marathi and Gujarati, and formed by some educated young men in 1848. These mandalis organized lectures on popular science and social questions. One of their aims was to start school for girls. तो आप देख सकते हैं कि सारे के सारे लोग एक ही लड़ाई लड़ रहे थे, वो ये था कि महिलाओं की कंडीशन कैसे बेहतर की जा सके।
और जो ब्राह्मणिकल सोसाइटी ने जो चीजें बनाई हैं उससे कैसे बाहर आ सके, तो इन सब चीजों की लड़ाई लड़ रहे थे, इक्वालिटी की लड़ाई थी बेसिकली। आप देखेंगे तो बाल शास्त्री जाम्बेकर। उसके बाद आप देख सकते हैं ये परमहंस मंडली, फाउंडेड इन 1849 इन महाराष्ट्र। परमहंस मंडली 1849 में बनाई गई महाराष्ट्र में। The founders of these mandalis believes in one God, ये लोग भी एक भगवान में विश्वास रखते थे। They were primarily interested in breaking caste rules, याद रखिएगा। At their meeting food cooked by lower caste people and taken by the members. These mandalis also advocated widow remarriage and women's education. Branches of Paramhans Mandali existed in Pune, Satara and other towns of Maharashtra. तो परमहंस मंडली आप देख सकते हैं 1849 में शुरू करी गई और इसका भी मेन एम जो था वो ये था कि ये बिलीव इन वन गॉड में विश्वास रखते थे, कास्ट सिस्टम का विरोध करते थे और इनका सबसे पॉपुलर स्टाइल ये था कि जब भी इनकी मीटिंग होती थी तो लोअर कास्ट के लोग खाना बनाते थे और बाकी अपर कास्ट के लोग उस खाने को खाया करते थे। तो परमहंस मंडली ये महाराष्ट्र में ही पॉपुलर थी, याद रखिएगा, ठीक है। हाँ जी, सब मोनोथिज्म में, यस बेटा, सारे के सारे जो हैं वो मोनोथिज्म में ही बिलीव करते थे और मतलब ये कहते थे कि there should be one God, मतलब लोगों से इनका कहना था कि आप एक भगवान में विश्वास करिए, मल्टीपल भगवान में विश्वास ना करिए, याद रखिएगा, ठीक है। सत्य शोधक समाज एंड ज्योतिबा फुले, ये देखिएगा, Jyotiba Phule belong to the Mali gardener community. अब ज्योतिबा फुले के बारे में तो आपको मालूम होगा, ये माली समाज को बिलोंग करते थे and organise a powerful movement against upper caste domination and Brahminical supremacy. तो इन्होंने अपर कास्ट जो डोमिनेशन था उसके खिलाफ एक मूवमेंट शुरू किया। Phule founded the Satya Shodhak Samaj, Truth Seeker Society in 1873 with the leadership of Samaj coming from the backward classes, Malis, Telis, Kunbi, Saris and Dhangaras. तो इन्होंने बेटा सत्य शोधक समाज शुरू किया 1873 में और जो लीडर्स थे वो बेसिकली बैकवर्ड क्लास के माली, तेली, कुनबी, सारीस, धंगारास। The main aim of the movement was social service, spread of education among women and lower caste people. तो इनका जो मेन एम था मूवमेंट का वो था सोशल सर्विस, सामाजिक समाज सेवा करना और spread of education for women and low caste, ठीक है। तो जो स्प्रेड ऑफ एजुकेशन है वो महिलाओं के लिए और लोअर कास्ट लोगों के लिए इन्होंने किया था। फूले वर्क्स सार्वजनिक सत्य सत्यधर्म and Gulamgiri became source of inspiration common masses. Phule used the symbol of Raja Bali as opposed to the Brahmin symbol of Ram. Phule aimed at the complete abolition of caste system and social economic equalities. तो ये कह रहे थे भैया कास्ट सिस्टम खत्म करो और सोशल इकोनॉमिक इक्वालिटीज जो है वो भी खत्म होनी चाहिए। तो ज्योतिबा फूले इन्होंने सत्य शोधक समाज बनाया 1873 में, याद रखिएगा। He was against the Sanskritik Hinduism, याद रखिएगा, ठीक है, ये सब आप जानते हैं। Phule opened with his wife a girls' school at Pune and was pioneer of widow remarriage movement in Maharashtra. Gopal Hari Deshmukh, ये तो आप जानते हैं, ही एडवोकेटेड Reorganization Indian society on rational principle and modern humanistic secular values. He attacked Hindu orthodoxy and supported social religious equality. He said, if religion does not sanction social reform, then change the religion. भाई साहब, तो गोपाल हरि देशमुख के बारे में आप जानते होंगे, महाराष्ट्र में बहुत ही फेमस सोशल रिफॉर्मर थे। ये कहते थे कि अगर धर्म में जो है रिफॉर्म नहीं हो सकते तो आपको धर्म बदल देना चाहिए। ये गोपाल हरि देशमुख जो है बेटा, ये भी वुमेन्स एजुकेशन की लंबी लड़ाई लड़ते रहे महाराष्ट्र में और इन्हें पाइनियर कहा जाता है, one of the leading pioneers of women's education in Maharashtra. Gopal Hari Deshmukh ही वो व्यक्ति थे जब 1877 में क्वीन विक्टोरिया के लिए जो है बेटा ग्रैंड दिल्ली दरबार का आयोजन हुआ तो वहां पर बेटा सब लोग कोट पैंट टाई शर्ट वर्ट लग पहन के गए थे और गोपाल हरि देशमुख ही एकमात्र व्यक्ति थे जो वहां पर खादी से बना हुआ कपड़ा पहनकर गए थे, क्योंकि उनका कहना था कि हम अंग्रेजों की चीजों का विरोध करते हैं और खादी को बढ़ावा देते हैं, याद रखिएगा, ठीक है। उसके बाद आप देख सकते हैं Gopal Ganesh Agarkar, a strong advocate power of human reason. He criticized from the blind dependence of tradition of flowers glorification of the past, याद रखिएगा। सर्वेंट्स ऑफ इंडिया सोसाइटी बहुत फेमस है। Servants of India society Gopal Krishna Gokhale ने 1905 में बनाई थी। गोपाल कृष्ण गोखले ने सर्वेंट्स ऑफ इंडिया सोसाइटी बनाया था। इनका काम था सोशल सर्विस, और भारत में बहुत सारे एरिया ऐसे होते थे जहां बाढ़ आ जाती थी, सूखा पड़ता था, तो वहां पर लोगों को मदद करना, ये सब काम जो है सर्वेंट्स ऑफ इंडिया सोसाइटी का था। 1905 में इन्होंने शुरू करी थी आपके गोपाल कृष्ण गोखले। वही गोपाल कृष्ण गोखले जिन्हें महात्मा गांधी का पॉलिटिकल गुरु भी माना जाता है। और Gopal Krishna Gokhale was a great leader, याद रखिएगा। सर्वेंट्स ऑफ इंडिया सोसाइटी शुरू की थी। हालांकि ये चाहते थे कि महात्मा गांधी भी सर्वेंट ऑफ इंडिया सोसाइटी के मेंबर बने। हालांकि मैं आपको बता दूं कि Mahatma Gandhi never became the member of the Servants of India Society, ठीक है। रामकृष्ण मिशन आपको मालूम होना चाहिए। The moralistic nationalism Brahmo Samaj appealed more intellectual elite in Bengal while the average Bengali found more emotional satisfaction the cult of Bhakti yoga. अब होता क्या है कि रामकृष्ण मूवमेंट की शुरुआत होती है। अब होता क्या, मैं आपको बता दूं कि स्वामी विवेकानंद, जिन्हें बेटा आप नरेंद्र नाथ दत्ता के नाम से जानते हैं, तो स्वामी विवेकानंद जो थे बेटा वो एक अथीस्ट थे, मतलब नास्तिक थे। वो कहते थे कि भगवान की पूजा करने से अच्छा है कि हमें फुटबॉल खेल लेना चाहिए, ज्यादा बेहतर है। तभी बेटा जो है हमारे स्वामी विवेकानंद जी की मुलाकात जो है रामकृष्ण परमहंस जी से हुई, और यही वो रामकृष्ण परमहंस है जिन्होंने उन्हें अथीस्ट से थीस्ट बनाया था। रामकृष्ण परमहंस साहब जो हैं, जब 1897 में उनकी मौत होती है, सॉरी 1886 में जब मौत होती है, उनकी मौत के 11 साल के बाद 1897 में स्वामी स्वामी विवेकानंद जी, जिनका असली नाम नरेंद्र नाथ दत्ता था, उन्होंने रामाकृष्ण मिशन की शुरुआत की थी। तो रामाकृष्ण मिशन जो है बेटा स्वामी विवेकानंद जी ने शुरू किया था 1897 में। और स्वामी विवेकानंद जी के मरने के बाद एक आयरिश महिला हुआ करती थी जिसका नाम था मार्गरेट नोबेल, जिसे बेटा सिस्टर निवेदिता के नाम से जाना जाता है। उन्होंने रामकृष्ण मूवमेंट को आगे बढ़ाया था। सबको मालूम है कि 1893 में स्वामी विवेकानंद जी ने एक कॉन्फ्रेंस ऑफ रिलीजन को अटेंड किया था शिकागो में, जो कि बहुत ही फेमस है, जहां पर उन्होंने पूरी रात लेक्चर दिया था, याद रखिएगा, बहुत ही फेमस, याद रखिएगा, ठीक है, हाँ जी, ठीक है, हाँ जी। अब देखिएगा स्वामी विवेकानंद जी के बारे में समझिए, जो लोग हमारे समाज में भ्रम फैलाते हैं कि स्वामी विवेकानंद जी जो हैं ऐसा कहते थे वैसा कहते थे, अब सुनिएगा। He recognized the fundamental oneness of all religion and emphasized that Krishna, Hari, Ram, Christ, Allah are different names of the same God and that there are many ways to God and salvation. ये देखिएगा, देखिए बेटा, जो लोग जो है ना बेटा फालतू खबरें फैलाते हैं व्हाट्सएप पर और फेसबुक पर, देखिए विवेकानंद जी ने क्या कहा, Krishna, Hari, Ram, Christ, Allah are different names of the same God, याद रखिएगा। Paramhans spiritually and compassion for suffering humanity inspired those who listened to him. He used to say service of man is a service of God. ठीक है, हाँ जी। परमहंस देखिए क्या कहते थे, service of man is the service of God, याद रखिएगा, ठीक है, हाँ जी, ठीक है, हाँ जी। सॉरी, ये बेटा हमारे जो हैं रामकृष्ण परमहंस जी ने कहा था और इसी पर जो है विवेकानंद जी भी विश्वास रखते थे, याद रखिएगा, ठीक है, हाँ जी। अब देखिएगा नरेंद्र नाथ दत्ता, जिन्हें बेटा स्वामी विवेकानंद कहते हैं, later came to be known as Swami Vivekananda, spread Ramakrishna Mission message and tried to reconcile the needs of contemporary Indian society. He emerged as the preacher of Neo-Hinduism, Neo-Hinduism. Certain spiritual expedition of Ramakrishna, teachings of Upanishad and Gita and examples of Buddha and Jesus based on Vivekananda's message. He subscripted the Vedanta, which is considered fully rational system with a superior approach. His mission was to bridge a gulf between service and behavior, between spirituality and fundamental oneness of God. For own motherland, the junction of two great systems, Hinduism and Islam, is the only hope. देखिएगा, ये कह रहे थे कि अगर भारत को बचाना है तो Hinduism and Islam is the only hope, याद रखिएगा, ठीक है। लेकिन अब जो है लोग बहुत कुछ फैलाते रहते हैं। Vivekananda was a great humanist and used the Ramakrishna Mission for humanitarian relief and social work. The mission stands for religion, social reform. Vivekananda advocated doctrine of service, the service of all beings. Vivekananda was using technology of modern science, service of mankind. At the Parliament of Religion held in Chicago, Swami Vivekananda made a great impression on people.
By his learned interpretation, the key need of opening address was the need of healthy balance between spiritualism and materialism. Envisaging a new culture of the whole world, he called a blend of materialistic of the West and the spiritualism of the East and a new harmony to produce happiness for the mankind. देखिए इन्होंने कितनी बढ़िया बात कही। जो यह इन्होंने शिकागो में कॉन्फ्रेंस ऑफ रिलीजन को अटेंड किया था, वहां पे इन्होंने कहा कि जो वेस्ट है वो मटेरियलिज्म में विश्वास रखता है, जबकि जो ईस्ट है वो स्पिरिचुअलिज्म में विश्वास रखता है। मतलब अमेरिका और यूरोप जैसे देश जो हैं वो बेसिकली मटेरियलिस्टिक सोसाइटी में बने हैं, जबकि भारत जैसे देश जो है स्पिरिचुअल सोसाइटी में बने हैं। तो इनको कहना था कि वेस्ट और ईस्ट को जो है मिलना चाहिए ताकि हम मैनकाइंड के लिए बेहतर काम कर सकें, याद रखिएगा। तो ये स्वामी विवेकानंद जी का सपना था, याद रखिएगा, ठीक है। हाँ जी, दयानंद सरस्वती एंड आर्य समाज आपको मालूम है। दयानंद सरस्वती साहब जो हैं, जिनका असली नाम जो है मूल शंकर हुआ करता था, इन्होंने कहा कि भैया देखो ये वेदों में विश्वास रखते थे और कहते थे कि वेद ही पवित्र है, बाकी सब बेकार है। इसीलिए इन्होंने एक बहुत बढ़िया बात कही कि, कि भैया गो बैक टू वेदास, वेदों में वापस जाओ। इन्होंने बेटा आर्य समाज की शुरुआत करी। और हालांकि ये वेदों को तारीफ करते थे, इसका ये मतलब नहीं कि ये वेस्टर्न एजुकेशन को प्रमोट करने की बात नहीं कहते थे। कहते थे कि वेस्टर्न एजुकेशन को भी बच्चों को पढ़ाना चाहिए कि वो, वो भी जरूरी है, लेकिन ये कहते थे कि वेद पवित्र हैं और वेद में ही सारी सच्चाइयां बताई गई हैं। आर्य समाज मूवमेंट याद रखिएगा, Dayanand Saraswati born in the Morbi state of Gujarat, Brahmin family. He wandered as an ascetic for 15 years in search of truth. The first Arya Samaj unit assembly at Bombay and later headquarters of the Arya Samaj established at Lahore. He took inspiration from the Vedas, considered into India rock of ages of Vedas, infallible and true original seed of Hinduism. He gave the slogan, go back to Vedas. ठीक है, तो इन्होंने कहा था कि go back to the Vedas, वेदों में वापस जाओ। और इन्होंने भी कहा था कि बेटा India for the Indians, Bharat भारतीयों के लिए होना चाहिए। तो इन्होंने कहा था कि God is the primary source of all knowledge, God is as truth, all knowledge, almighty, immortal, the Vedas are the rightest, and Aryan and Arya should always be ready to accept truth, dharma that is due consideration of right, the principle of Samaj, everybody should be treated with love and justice, ignorance to be dissipated, one's progress, social wellbeing. देखिएगा, ठीक है, सारी बातें अच्छी ही बातें लोग करते थे बेटा, जो है ना फालतू बातें से भी व्हाट्सएप और फेसबुक पर होती हैं और कहीं नहीं होती हैं। नेक्स्ट आता है Seva Sadan. Parsi social reformer M Malabari founded the Seva Sadan in 1885। तो एम मलबारी साहब ने सेवा सदन बनाया। He organise specialise in taking care of use of womens, याद रखिएगा। देवा समाज, देवा समाज 1887 में लाहौर बाई शिव नारायण अग्निहोत्री साहब ने बनाया। धर्मा समाज, राधाकांत देव फाउंडेड धर्मा समाज इन 1830, याद रखिएगा, ठीक है, हाँ जी। राधा स्वामी मूवमेंट, तुलसी राम एक बैंकर थे आगरा से, also known as Shiv Dayal Saheb, founded the movement, ठीक है, हाँ जी, Radha Swami movement. Justice movement, this movement in Madras presidency started by C N मुद, मुदालियार, याद रखिएगा, ठीक है, 1917। Self respect movement, this movement was started by E V Kamaswami Rarkar, Balajia Naidu in mid 1920, जिसे self movement, self, self respect movement कहते हैं। बेटा कहते हैं ना कि इंसान की सेल्फ रिस्पेक्ट सबसे आगे होती है। Wahhabi movement, Waliullah movement, Shah Waliullah inspired the movement known as the Wahhabi movement. He was the first Indian Muslim leader around the two fold ideals of the movement, ठीक है, हाँ जी। तो इन्होंने वहाबी मूवमेंट शुरू किया और वहाबी मूवमेंट का जो मेन मकसद था वो इनका ये कहना था कि purification of Islam is very important. तो वहाबी मूवमेंट जो है शाह वलीउल्लाह साहब ने शुरू किया था। अहमदिया मूवमेंट, ठीक है, इसे मिर्जा गुलाम अहमद ऑफ कादियान ने शुरू किया था 1889 में, ठीक है। ये लिबरल प्रिंसिपल्स पर था। जैसे वहाबी मूवमेंट जो था वो थोड़ा सा स्ट्रॉन्ग और स्ट्रिक्ट इस्लाम पे बेस्ड था, जबकि जो आपका ये अहमदिया मूवमेंट था ये लिबरल इस्लाम पर बेस्ड था, याद रखिएगा, ठीक है, हाँ जी। पारसी मूवमेंट में ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है। थियोसॉफिकल सोसाइटी आपको मालूम है, थियोसॉफिकल सोसाइटी ये बहुत इंपॉर्टेंट है। ये बेटा जो है रिफॉर्म मूवमेंट नहीं था, ये रिवाइवल मूवमेंट था। रिवाइवल का मतलब होता है, ये बताते थे कि हिंदू धर्म जो है वो एक जो है पुराने जमाने में किस तरह से हिंदू धर्म था उसे रिवाइव करने की कोशिश की गई थी। और थियोसॉफिकल सोसाइटी की शुरुआत मैडम एच पी ब्लावास्टिकी ने की थी यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका में 1875 में। एक व्यक्ति हुआ करते थे कर्नल एम एस ऑलकॉट, वो इस मूवमेंट को भारत लेकर आए थे 1882 में तमिलनाडु के अद्यार में। बाद में जो है एक महिला हुआ करती थी एनी बीसेंट, जो इसकी हेड बनी थी, याद रखिएगा। So Annie Besant became the head of the Theosophical Society, और वही एनी बीसेंट है जिन्होंने 1898 में सेंट्रल हिंदू कॉलेज खोला था, जो आगे चलकर 1916 में बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी बन गया था। थियोसॉफिकल सोसाइटी याद रखिएगा, ठीक है, ठीक है। तो ये सारी चीजें थी बेटा, याद रखिएगा। ये हमारे देश में रिफॉर्म मूवमेंट्स थे, बहुत सारे लोगों को इससे फायदा हुआ, बहुत सारे लोगों को ये मूवमेंट्स अच्छे लगे, बहुत सारे लोगों को लगने लगा कि ये मूवमेंट्स अच्छे नहीं हैं, और बहुत सारे लोगों ने ऐसे मूवमेंट्स का विरोध भी किया। बट एनीवेज हमारे जो लोग थे उनका काम था वो करना। I hope it is clear to all of you. उसका पीडीएफ आपको शेयर कर दिया जाएगा। क्लास अच्छी लगी है तो लाइक बटन जरूर दबाइएगा। तो ये हमारा लक्ष्य बैच शुरू हो रहा है, फाउंडेशन बैच 22 दिसंबर से। तो फाउंडेशन कोर्स 22 दिसंबर से हमारा शुरू हो रहा है लक्ष्य बैच, जिसमें GS पढ़ाऊंगा मैं दोपहर को 3:30 बजे, अंग्रेजी पढ़ाएंगे डॉक्टर अमित सिसोदिया सुबह 11 बजे, और शाम को 6 बजे मैथ्स पढ़ाएंगे सुजीत सर, याद रखिएगा, ठीक है। ये हमारा टेलीग्राम चैनल है, इससे जुड़ जाइए, अपडेट्स नोटिफिकेशन पीडीएफ, अनअकैडमी की ऐप को डाउनलोड करें और प्लस और आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन आप ले सकते हैं। अगर एम अप्रैल का है तो 6 महीने ले लेना, सितंबर का है 12 महीने, 2023 का है 24 महीने। कोड याद रखना Q A live. Best subscription 12 महीने का है, आज भी सब्सक्रिप्शन लीजिए और आपको बहुत फायदा होने वाला है एग्जाम में, याद रखिएगा, ठीक है। Thank you.
बेटा CAPF का बैच कब से है? अभी यादव, CAPF एक बात बताओ, क्या CDS से अलग है? मुझे ये समझ में नहीं आता है। मुकेश काले भाई, CDS और CAPF एक ही चीज है बेटा GS के मामले में, तो आप उसको ज्वाइन कर सकते हैं। हालांकि CAPF का बैच आगे हम स्पेसिफिक नाम से भी लेकर आएंगे अप्रैल तक, याद रखिएगा, ठीक है। वैसे आप GS एक ही है, एक ही GS आप यहां पर पढ़ सकते हैं, ठीक है। चलिए भाई, सभी का बहुत बहुत शुक्रिया आज की क्लास आने के लिए। चलिए मिलते हैं अब दो बजे AFCAT की क्लास में। जब तक सब लोग अपना ध्यान रखिएगा, do take care of yourselves, have a nice day. जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम, थैंक यू।